नमस्कार, आज सांजना पांच वागया, गईकालना सांजना पांच वागया थेटली 24 कल्लाक मा गुजरात मा कुल 313 जेटला COVID-19 ना पॉजिटिव केसेज आवया छे आजे जे मृत्यू थाया छे COVID-19 सारवार लेता हता ए दर्म्यान एवा पांच लोको छे के जेने प्रात्मिक रीते COVID-19 संक्रमान थी मृत्यू थायू छे बार एवा लोको छे के जे मने अन्य हाई रिस्क फाक्टर्स हता अत्वा अन्य गंभीर बीमारीयों पहले थी हती अन्य कोविड ना संक्रमान थाय ने ए लोको नू मृत्यू आ 24 लाक मा थाया छे आजे कुल 86-86 जेटला लोको छे के जे COVID-19 मा पॉजिटिव टेस्ट थाया था एमने ट्रीटमेंट लीधी चिकीचा लीधी अने बिलकुल साजा थाय ने हवे वापस साजा थाय ने घरे जैरेया छे आजनू ब्रेककाप आपड़े जोहिए तो 313 नू तो अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट मां साउथी वधारे अमधाबाद मां छे आनंद मां 3, अर्वली मां 1, भावनगर 4, दाहोद 1, गांधी नगर 10, महसाना 3, सूरत 13, वडुद्रा ओगनीस अने पंचमाहल 10 एम करीने आजना डिस्ट्रिक्ट वाइस ब्रेककाप आरीते छे अत्यार सुधी जे कुल पॉजिटिव केसेज हवे आजनी साथे 4,345, 4,395 केसेज पॉजिटिव थेया छे एमाथी वेंटिलेटर पर 33 जना छे 3,535 लोको 3,535 जेटला लोको स्टेबल छे कांतो रूम एयर पर छे केपची ऑक्सजन मां छे अने 630 एवा लोको छे के जे डिस्चार्ज थाईने साजा थाईने घरे गया छे लेबोरेटरी परिक्षण नी वाद करिये तो अत्यार सुधी नी कुल टेस्ट 6,000 64,007 जेटली थाई छे अने पाई की जे पॉजिटिव टेस्ट अत्यार सुधी कुल थेया छे 4,305 जेटला थेया छे बद्धा थाईने अने आज नी तारीखे 4,509 टेस्ट करे आता है आमाँ खास आपने एक ICMR द्वारा पूलिंग स्ट्राटजी एक आया छे के अमूक केस्ट माँ आपने वधरे सैंपल्स पन एक साथे पूल करी शक्ये ए स्ट्राटजी पन आजे अपनावी हती अने थोडीक स्ट्रेंग्थ और टेस्ट्स नी संख्या माँ वधरो थेयो छे 4,509 आर इतनी विगत हती पची जे डिस्चार्ज थेला केस्ट छे टोटल 86 जेटला रोको अम्दाबाद मा त्रेपन आनंद एक, बनासकाठा त्रण, भरूच चार, कच एक, महिसागर पांच, महिसाणा त्रण, पंचमहाल एक, राजकोट एक, अने सूरत चवध एम करीने 86 जेटला नवा नोंधायल डिस्चार्ज नी विगत छेला 24 कल लाक मा आप्रमाने छे तो आ रीते विगत छे, आजे बीजी एक बे पॉजटिव वस्तुओपन शेर करवा मांगिये छे, आपने बद्धा जेम जानिये छे, के जो आपने बद्धा पॉजटिव रहिये, काम रहिये, अने एना थी आपनी जेनरल रोग प्रतिकारक शक्ती एना थी पढ़ वदे छ धीरज राखिये, गुजराते अनेक प्रकारना पड़कारों नो सामनो करयो छे, अने आ मात्रों कोवेड पॉजटिव आवता, आपना जानने कोई तरतज पैंक डेंजर छे, जोखम छे वू नथी, एटले आमा पॉजटिव थाए, तो मोटा भाग आपने जोईू आजे, क एक च्यासी जेतला लोको, अने कुल, पड़ आपने जोईू के 613 जेतला लोको साजा थाईने, डिस्चाज थाईने, पाच आवे छे, एटले आपने, वी वांट तू एंशूर के जेतला पन लोको टेस्ट थाये छे, पॉजटिव आवे छे, एमनी ट्रीटमेंट पन करवा आवे छे, अने साजा थेईने जाये छे, एवा अनेक आपनी पासे एक्जाम्पल्स छे, जे कोविड हॉस्पिटल्स ने पन तयार करवा माटे नी, जे कामगीरी राजी सरकारे, एमा अलग-अलग अधिकारी श्रियों ना लीरर्शिप हेटडा काम करी छे, एमा श्री पंक हॉस्पिटल्स बनावानी कामगीरी करी छे, एमा पन खूब उंदा कामगीरी थाई छे, अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट्स मा आजे पन, साजे आपने आबधी बाबतों नी रिव्यू, जेते जिल्लाना माटेना स्पेशल सेक्रेटरी, स्पेशल ओफिसर्स, आयेस कक्षाना अधिकारियोंने जे नियूक्त करया छे, ए बध्धाय त्याँ डिस्ट्रिक्ट्स मा जे कामगीरी करी रही छे, करवा मा आवी रही छे, एनी बधी एमने अपडेट्स, अने एन्या बारामा जे सिध्यों छे एनी शेरिंग करी, गणी बधी एमा सारी-सारी बाबतों निकल जे दाकला तरीके, भावनगर नी अंदर त्याना अमारा जे डिस्ट्रिक्ट डेवलप्मेंट ओफिसर छे, श्री वरुन त्यां छे बनवाल, एमना नेत्रुत्व हेठल, दरेक गामडा नी अंदर आठ थी दस चेटला वोलंटियर्स ने पण, रेडी करवा मां आवे आच पण, विवेका नंद, युवक मंडलो द्वारा, बध्धाज विस्तारों मा, गामों मा, खुब उत्सा थी, खुब खांध थी, एमनी टीम्स काम करी रही छे, जेनी पण, खास नोंद लेवा मा आवे छे, रापिड रिस्पॉंस टीम्स, दरेक जिल्ला माटे, लेवा मा आवे अती, जेनी अंदर, गुजरात नी अंदर अलग-अलग जिल्लाव के जे रेज जोन, ओरेंज जोन अने पछी, ग्रीन जोन मा खे, ए अंगे नी पण, अलग-अलग राजियो मा जे गतिविदियो छे, कामगिरी छे, एनी पण समिक्षा करवा मा आवी, अने आजे बीजी एक पॉजिटिव स्टोरी अमें शेर करवा मांगिये छे, के मानसा जिल्ला नी अंदर, मानसा टाउन, तालूका नी अंदर अने शेहर खास नी अंदर, एक खुब एक सरस प्रयास त्याना दिनेश भही व्यास, अने एज रीते त्यां तेजस भही धवे, अने आखी टीम नी प्रेर्णा थी, डॉक्टर तुशार, जानी, डॉक्टर राकेश भही गोस्वामी, ए बद्धाना संयुक्त उपक्रमें, लगबद 30,000 जेटला त्याना लोकों ने अमदाबाद ना जैनम परिवार रिलिजिस ट्रस्ट पासे थी, जे होम्योपती नी आर्सेनिकम आल्बम पोटनसी 30, ए आटला बधा लोकों ने त्या वितरन करवा मावियू छे, अने आ बधा लोकों ये लेवा थी, एमनी पन रोक प्रतिकारक शक्ती घणी वधी छे, आरी त्या अनेक अनेक जिल्लाओं मा, अनेक अनेक गामडाओं मा, शेहरों मा, त्याना लोकल जे स्थानिक आगेवानों छे, होदेदारों छे बधा, खूब सफलता पूर्वक, आवी प्रयासों, प्रयोगों करी रहा छे, जेने आपने खरेकर अफकारीये छे, अने फरी बधा ने कैशूं कि आपने बधा धीरज राखिये, साथे मडीने, आजे कोरोना, कोवेर 2019 नुझे युद्ध छे, आपने बधा साथे मडीने काम कर्शों, तो चौककस आपने सारा सफलता एमां मल शे, अने एमां बिल्कुल पानिक करवानी के घबरावानी जरूरत नथी, आपना बधाना मोबाईल्स मां आरोग्य सेतु आप पन डाउनलोड करवा मांटे नी वा अथ्वा एवा लोको के जेमने अन्य गंभीर बीमारी होई, एनी तो खास आपने कालजी लेवी पड़े, घणा बधा जिल्लाव मां आवी एक एक व्यक्ती ने फोन करीने पन लोको कामगिरी करी रहा छे, जेमके पंच महल जिल्ला, एमां आवा जे लोको छे एक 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 न करवा मा आवी रही छे, जेनी नोन लई ने तमने पढ़ अलग-अलग सफसे स्टोरीज साफल्य गाथाओ, दिवस दर्म्यान रजु करवा मा आप छे, नमश्कार नमश्कार, गुजरात में कल शाम के पांच बजे से आज शाम के पांच बजे तक 24 घंटे में 313 जितने पॉजिटिव कोविट 2019 के केसज आए हैं आज इसी 24 घंटे के दर्म्यान पांच ऐसे लोग हैं जिनकी दुखत बृत्यू हुई है कोविट 2019 का ही प्राथमिक कारणत की वजे से और 12 ऐसे लोग हैं जिनको पहले से अन्य गंभीर बीमारी थी और उनको कोविट 2019 का संक्रमन लगते वो भी इंफेक्ट होके उनका दुखत चिकीट्सा के दर्म्यान उनकी बृत्यू हुई है आज जो कोविट का ट्रीट्मेंट ले रहे थे जितने लोग इसकी इलाज ले रहे थे चिकीट्सा ले रहे थे में आये हैं अभी तक कुल हमारे पॉजिटिव जो कोविट 2019 के दर्दी है 4,395 हैं और अभी इसमें से 613 जितने लोग डिस्चार्ज होके वापस घर चले गए हैं और अभी जो आक्टिव पेशन्स है उसमें से 3,535 लोग स्टेबल है और 33 ऐसे लोग हैं जो वेंटिलेटर पर बहुत ही ग्रिटिकल कंडिशन में है आज तक कुल हमने जो टेस्ट किये हैं 64,007 जितने टेस्ट किये हैं और इनमें से जो पॉजिटिव आए हैं 4,500 टोटल आए हैं 4,395 और आज दिवस दर्म्यान दिन दर्म्यान 4,519 जितने टेस्ट हम कर पाए हैं ये हमारी ख्रमत से आगे है जादा है और हमने इसके लिए एक ICMR ने जो इनोवेटिव पूलिंग स्ट्राटजी यानि के एक ही साथ हम पांच से जादा सांपल्स का टेस्टिंग कर सकते हैं ऐसे जिलों से कि जहां पर बहुत जादा पॉजिटिविटी न हो तो उसका भी हमने प्रयोग किया है यूटिलाइस किया है टेस्टिंग और सब सतीक तरह से इसको चेक करने के बार आज और भी थोड़े अच्छे पॉजिटिव स्टॉरीज ये हैं कि एक आनन जिले में बहुत सारा योगदान वहां के लोकल स्थानिक जो विवेकानन्द युवक मंदल हैं उनके वॉलंटियर के द्वारा करने में आया है खंबात जैसे विस्तारों में भी बहुत उम्दा काम हो रहा है आज हमारे कैबिनेट सेक्रेटरी साब ने भी अलग-अलग राज्यों में जो कोविड में खास करके रूथलस कंटेन्मेंट की जो बात करते हैं कि बहुत ही सटीक तोर से लॉक ड किया उन्होंने की थी और इस तरह से अलग-अलग जिलों में बहुत अच्छे सक्सेस स्टॉरीज साफलय गाता हैं भी आज हमें जानने को मिले वहां के लोकल डिस्ट्रिक्ट के अथारिटीज और अलग-अलग जो सीनियर आयस ओफिसर्स को भी इन जिलों में अपॉइंट किया है उनकी लीडर्शिप में भी बहुत उंदा काम हो रहा है जैसे भावनगर के अंदर हमारे श्रीमती सोनल मिश्रा वहां पर डिस्ट्रिक्ट में शीज़ा सेक्रेटरी इन चार्ज और वहां के जो डीडियों हैं वहां के जो कलेक्टर श्री हैं बरुन कुमार बनवाल वहां के जिल्ला विकास अधिकारी श्री हैं उनके एक पहल से इनिशिटिव से हर गाव में आट से दस ऐसे वॉलंटियर्ज हैं वहां स्वायम सेवक हैं जिन्होंने पूरे गाव के अंदर एक कोविड मुक्त गाव करने के लिए बहुत ही उमदा प्रयास किया है इसी तरह से पंच महल में जितने भी लोग साथ वर्स से बड़ी उमर के हैं और जितने लोगों को अन्य गंभीर बीमारिया हैं उन लोगों को इस तरह से एक वॉलंटियर की सेना से रोजाना घर फोन करके चेक किया जाता है कि वो बिलकुल ठीक है किसी को कोई जादा सिंटम्स नहीं आये इस तरह से बहुत अच्छे प्रयास मांसा में कल ही पता चला कि वहां की पूरी टीम डॉक्टर तुशार जानी डॉक्टर राकेश भाई गोस्वामी और वहां पर पूजय तेजस भाई दवे और इसी तरह से श्री दिनेश भाई व्यास इन सब के संयुक्त प्रयासों से 30,000 जितने लोगों को अमदाबाद के जैनम परिवार रिलिजिस ट्रस्ट के द्वारा आर्सेनिकम आल्बम पोटनसी 30 का जो रोग प्रतिकारक शक्ती बढ़ाने के लिए होमियोपती की जो दवाई है इसका निशुल्क धोरन पर वितरण किया गया है तो इस तरह से सबस सेतु का आप है उसे बिलकुल भूलेंगे नहीं से डाउनलोड करके यूज करने का और इसी तरह से हम सबसे अनुरोद करेंगे कि बिलकुल घबराने की जरूरत नहीं है हमने जिस तरह से स्वाइन फ्लू, H1N1 अलग-अलग बिमारियों के साथ जिस तरह से लड़ाई की है और हम विजेता हमें मिली है उसी तरह से इस युद्ध में भी हम जरूर अपने धीरज के साथ अगर लड़ेंगे तो हम बिलकुल इसमें हम विजेई प्राप्त करेंगे नमशकार नमशकार between 5 p.m. yesterday and 5 p.m. this evening across Gujarat there have been 313 positive cases of COVID-19. Today we've had five people who for whom the primary cause of death has been COVID-19 but there have been 12 others also who have unfortunately died but they were already suffering from another serious illness. These were what are known as comorbid patients and they also contracted COVID-19 and died during this treatment in the last 24 hours. As many as 86 people who were tested positive for COVID-19 were undergoing treatment have been discharged today after successfully completing their treatment and testing negative two consecutive times across a 24-hour period. The breakup of these cases maximum cases have come in Ahmedabad 249 followed by Gandhinagar 10, Surat 13 and Panchmahal 10, Varudra 19 and there are single digit numbers in other districts. As of today we have totally 4,395 positive COVID-19 patients across Gujarat. Out of those that are under treatment known as active patients 3,535 are stable while 33 of them are critical under ventilatory care and in all 613 patients have been discharged after successfully being treated. And this is again gives us a lot of hope that if we don't have reason to panic, if we report well in time and if these symptoms are reported immediately with treatment with proper medical care we are able to recover positively and as many as 613 patients have actually recovered and got discharged. The total tests that have been carried out in Gujarat so far is 64,007 and out of which 4,395 tests have come positive. During the last 24 hours we have done as many as 4,519 tests. This has been beyond our capacity of 3,000 and this has been possible with a technique known as pooling where more than five samples are simultaneously tested using the same kit. This has been suggested by ICMR and many countries like Israel do this successfully. We have been trying and calibrating this as pilots over the last few days and we are now slowly ramping up our testing capacity by including these pooled samples as well. We also have some other heartwarming stories today. In the town of Mansa, very close to Gandhinagar, we have had as many as 30,000 people who have been administered prophylactic dosage of doses of arsenicum album potency 30 which is a homeopathy medicine to boost their immunity to be able to cope with any infection including COVID-19. This has been done by the local communities there, the people there under the leadership of Shri Dinesh Bhai Vyas, Shri Tejas Bhai Dave and Dr. Tushar Jani, Dr. Rakesh Bhai Goswami with contribution of the Jainam Parivar Religious Trust who has provided these 30,000 doses of this medicine for local distribution. There have been similar heartwarming stories in other districts of the state as well which we will share with you separately from time to time. For example, in Panch Mahal's district under the leadership of the collector Shri Amit Arora and the district development officer Shri Shah as well as the secretary who has been specially appointed there to take care of the current situation and crisis, Shri Rajesh Manju. They are actually telephoning every household which has people either with a comorbid condition or who come in the high risk category, elderly people to enquire about their state of health on a daily basis. Similarly, in Bhavnagar district under the leadership of Srimathi Sonal Mishra, the secretary in charge of the district, the local district development officer Shri Varun Kumar Barnwal, it has also been organised that as many as 8 to 10 volunteers are present in each of the villages who really are championing the cause of prevention of the spread of infection of COVID-19. Similarly, in Anand district, we have got active involvement of the Vivekanand youth or Yuvak Mandals who are playing a very proactive role in creating a lot of social behaviour change and taking on leadership for effective containment strategies, door-to-door surveillance, and all these activities fully abiding by the lockdown and the social distancing norms. So we'd again like to thank and appreciate the immense contribution by all of you under the solid leadership of our Honourable Chief Minister, Sri Vijay Rupani Sahab and the complete guidance of our Honourable Deputy Chief Minister, Srinitin Patel Sahab and they review the work done by our teams on a daily basis, spending a lot of time giving us guidance on a whole lot of issues to be able to effectively deal with this war on COVID-19. Thank you. Namaste. New York City, Srinitin Patel Mahal,